इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 11 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो ऐप से आप बाय कर सकते हैं या फिर लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 10 मई को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। नेपाल के माउंटेनियर कामी रीता शेरपा, इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर 26वीं बार चढ़ाई करके एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। आपको जानना चाहिए, solar energy corporation of India ने सोलर एनर्जी पैनल्स सेटअप करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के साथ एमओयू साइन किया है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने भारत को एक ट्रैफिकिंग फ्री राष्ट्र बनाने के लिए association for voluntary action AVA के साथ एमओयू साइन किया है। भारतीय शूटर धनुष श्रीकांत, इन्होंने 24वें डेफलंपिक्स जो कि ब्राज़ील में आयोजित हो रहे हैं, यहाँ पर men's 10 metre air rifle event में गोल्ड मेडल जीत लिया है। आपको जानना चाहिए, भारतीय grand master chess grand master D Gukesh, इन्होंने Sunway Formentera open chess tournament जीता है। इंडियन बैंक ने एक डिजिटल ब्रोकिंग सॉल्यूशन लॉन्च किया है जिसका नाम है ई ब्रोकिंग। साथ ही आपको जानना चाहिए, नॉर्थ ईस्ट रीजन से जो स्मॉल एंड ट्रेडिशनल आर्टिसंस हैं उनको सपोर्ट करने के लिए एटसी ने NEHHDC के साथ एमओयू साइन किया है। तीन सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स जिनका नाम प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और अटल पेंशन योजना, इन तीनों ही सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की सेवन्थ एनिवर्सरी मनाई गई नाइन्थ मई 2022 को। आपको जानना चाहिए कि national institute of electronics and information technology यानी कि NIELIT, इसके 5 सेंटर्स हाल ही में नॉर्थ ईस्ट रीजन में इनॉग्रेट किए गए हैं। जीतो कनेक्ट 2022 ये जो समिट है ये पुणे में हुई है और ये जैन धर्म से संबंधित है।
Regional conference of cluster based business organisation ये जयपुर में ऑर्गेनाइज्ड की गई। वन वेब इसने low earth orbit satellites launch करने के लिए new space India limited NSIL के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही आपको जानना चाहिए HPCL के नए chairman and managing director Pushp Kumar Joshi हैं। विपुल माहेश्वरी और अनिल माहेश्वरी ये दोनों ने ही एक बुक लिखी है जिसका नाम है the power of the ballot. पाँच हज़ार साल पुरानी ओल्ड पाँच हज़ार साल पुरानी ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री ये हरियाणा के राखीगढ़ी में जो है मिली है हाल ही में, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के उनको मिली है। तो चलिए अब 11 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स देख लेते हैं। Santoor maestro Pandit Shiv Kumar Sharma who passed away recently was born and brought up at which place? Santoor वादक पंडित शिव कुमार शर्मा जिनका हाल ही में निधन हो गया, का जन्म किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा जम्मू। तो देखिए संतूर वादक और Indian classical music composer Pandit Shiv Kumar Sharma, इनका हाल ही में चौरासी वर्ष की उम्र में मुंबई में कार्डियक अरेस्ट के कारण निधन हो गया है। मानकर चलिए यहाँ से क्वेश्चन आपके पास आएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि किससे संबंधित थे, संतूर से संबंधित थे या फिर किससे संबंधित थे, या फिर इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, वो मैं आपको बताऊंगा और किस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। एक तो यही आप याद रखेंगे कि इनका जन्म जम्मू में हुआ था तेरह जनवरी उन्नीस सौ अड़तीस को। इन्होंने अपना फर्स्ट सोलो परफॉर्मेंस जो रिकॉर्ड की थी वो नाइनटीन सिक्सटी में की थी और सबसे पहले इन्होंने जो है शांताराम की जो फिल्म है झनक झनक पायल बजे, इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक दिया था जो कि काफ़ी फेमस रहा। अच्छा, इनके अवार्ड्स की बात करें तो संदी, संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड इनको नाइनटीन एट्टी सिक्स में दिया गया, पद्मश्री नाइनटीन नाइन्टी वन में दिया गया और पद्म विभूषण टू थाउजेंड वन में दिया गया। तो तीन चीज़ें आप बेसिकली याद रखेंगे, संतूर से संबंधित हैं, जम्मू में इनका जन्म हुआ था और ये तीन अवार्ड याद रखें, खास करके पद्म विभूषण इन्हें साल दो हज़ार एक में मिला था और संगीत नाटक एकेडमी उन्नीस सौ छियासी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। An eco friendly museum has been constructed in which state to honour Adi warriors? आदि योद्धाओं को सम्मानित करने के लिए किस राज्य में एक इको फ्रेंडली संग्रहालय का निर्माण किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो एक इको फ्रेंडली म्यूजियम बनाया गया है अरुणाचल प्रदेश के सियांग डिस्ट्रिक्ट के कॉमसिंग हैमलेट में।
तो विलेजर्स ने बनाया है और क्यों बनाया है? जो आदि वॉरियर्स रहे हैं, आदि वॉरियर्स ने जो है 1911-12 में एक ब्रिटिश ऑफिशियल को जो है असैसिनेट कर दिया था ड्यूरिंग अ स्कर्मिश। ये आप याद रखेंगे, स्कर्मिश का मतलब होता है लोगों के बीच झड़प, एक छोटी फाइट हो जाती है ना, कभी कभी झड़प हो जाती है, a short fight between groups of people, तो कोई झड़प हो गई होगी उस ब्रिटिश ऑफिशियल के साथ, तो इन्होंने उसको एसेसिनेट कर दिया था। तो ये भी आप याद रखेंगे, महत्वपूर्ण शब्द है। थोड़ी सी जानकारी अरुणाचल प्रदेश के बारे में लेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। बेसिक तो यही है कि कैपिटल ईटानगर है, गवर्नर बी डी मिश्रा और चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू है। आपको जानना चाहिए 1972 तक अरुणाचल प्रदेश को north east frontier agency NEFA के नाम से जाना जाता था और ये फैक्ट कई तरह के एग्जाम में पूछा जा चुका है कई बार। साथ ही आपको जानना चाहिए 20 जनवरी 1972 को इसे यूनियन टेरिटरी का स्टेटस दिया गया और नाम इसका अरुणाचल प्रदेश किया गया। उसके बाद पूर्ण राज्य का दर्जा इसे 20 फरवरी 1987 को मिला है। आपको यहाँ के फोक डांस के बारे में जानना चाहिए, मोपिन, सोलुंग, लोसार, बोरीवुड एंड द्री। ये द्री फोक डांस कई बार पूछा जाता है, द्री फेस्टिवल के नाम से भी जाना जाता है। पासीघाट है यहाँ पर, परशुराम कुंड है, ये महत्वपूर्ण है, नामधापा नेशनल पार्क है, मौलिंग नेशनल पार्क है, बोमडीला तवांग, ये प्लेसेस हैं यहाँ पर, और अपतनी ट्राइबल पीपल, ये भी कई बार पूछा जाता है। तो सभी इंपॉर्टेंट है, जरूर नोट डाउन कीजिएगा आप। Which bank has launched express car loans? किस बैंक ने एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, HDFC bank. तो देख सकते हैं HDFC bank launches industry first 30 minute express car loan. चलिए जानते हैं, HDFC bank ने एक्सप्रेस कार लोन्स लॉन्च किया है अपने जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं और साथ साथ जो न्यू कस्टमर्स हैं उनके लिए। तो इसमें का क्या होगा, यदि आप कार लेने के लिए 20 लाख रुपए तक का भी लोन लेते हैं तो जो अमाउंट है डायरेक्ट आपके डीलर जो है उसकी अकाउंट में विद इन हाफ एन आवर, आधे घंटे के अंदर जो है क्रेडिट कर दिया जाएगा। बाकी आप जानते हैं HDFC bank के बारे में, CEO शशिधर जगदीशन है, हेडक्वार्टर्स मुंबई है, tagline we understand your world है। हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था कि HDFC bank ये फर्स्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक बन गया जिसने हिमाचल प्रदेश के केलोंग में जो है ब्रांच ओपन की है। साथ ही आपको जानना चाहिए HDFC limited और HDFC bank ने हाल ही में ट्रांसफॉर्मेशनल मर्जर अनाउंस किया है। Name the tennis player who became the youngest ever to win the Madrid Open. उस टेनिस खिलाड़ी का नाम बताइए जो मैड्रिड ओपन जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा कार्लोस एल्करास।
तो देखिए 19 साल के हैं और स्पेन के हैं कार्लोस एल्कराज, तो ये यंगेस्ट चैंपियन बन गए हैं जिन्होंने मैड्रिड ओपन को जीता है। और किसे हराया इन्होंने फाइनल में? इन्होंने हराया है जर्मनी के अलेक्जेंडर जेवरेव को। साथ ही आपको जानना चाहिए क्ले कोर्ट में राफेल नडाल और नोवाक जोकोविच को हराने वाले ये फर्स्ट टेनिस प्लेयर बन गए हैं। तो देखिए 19 वर्ष के हैं, तो इस हिसाब से लगता है काफ़ी बड़े प्लेयर ये बनने वाले हैं आगे आने वाले टाइम में। बाकी वीमेंस सिंगल्स का जो टाइटल जीता है ये ऑन्स जेबियर ने जीता है, ट्यूनीशिया की हैं ये, इन्होंने जेसिका पेगुला को हराया है। बाकी मेंस डबल आप देख सकते हैं इन्होंने जीता और वीमेंस डबल भी विनर्स ये रहे हैं। ठीक है, इनको जीत लेगा। मेन आपके लिए यही है कि वीमेंस सिंगल किसने जीता और मेंस सिंगल्स किसने जीता। Which company has designed India's first regional rapid transit system? किस कंपनी ने भारत का पहला क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम डिजाइन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है एल्स्टॉम। तो देखिए जो भारत का first regional rapid transit system है, इसके लिए जो ट्रेन सेट है, जो ट्रेन चलाई जाएंगी, तो उसको हाल ही में national capital region transport corporation NCRTC को हैंडओवर कर दिया गया है। कहाँ पर? गुजरात के सावली में। तो देखिए एल्स्टॉम इसने ये ट्रेन सेट बनाए हैं, इस कंपनी ने ट्रेन सेट बनाए हैं और इस इवेंट के दौरान जब इन्होंने NCRTC को ये हैंडओवर किए तब इसके जो MD हैं NCRTC के विनय कुमार सिंह ये भी मौजूद रहे। आपको जानना चाहिए कि मेक इन इंडिया के तहत 30 regional rapid transit system ultra modern trains को डिजाइन किया गया है हैदराबाद में और इनको जो मैन्युफैक्चर किया गया है ये गुजरात के सावली में किया गया है। ये फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, आर आर टी सी। पूछ लेते हैं कि इसमें आर का मतलब क्या है, दूसरे आर का मतलब क्या है, पहले आर का मतलब क्या है, इस तरह से पूछ लिया जाता है। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है तो इसके तहत जो ये ट्रेन्स बन रही हैं तो इनकी स्पीड इस तरह से डिज़ाइन की गई है कि 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड रहेगी और जो इसका रूट रहेगा दिल्ली टू मेरठ का 55 मिनट में ये कवर कर लेगा और हर 5 से 10 मिनट में ट्रेन अवेलेबल रहेगी। The Asian Games 2022 have been postponed to 2023 due to rising COVID-19 cases. The games were due to be held in Hangzhou, China in which month? COVID-19 के कारण 2022 एशियाई खेल को 2023 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। ये खेल चीन के हांगझोउ में किस महीने में आयोजित होने वाले थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा सितंबर, सितंबर।
चलिए जानते हैं। तो एशियन गेम्स 2022 जो कि चाइना के हांगझोउ में सितंबर में होने वाले थे, इनको 2023 तक अब पोस्टपोन कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर इस शहर में कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये अनाउंसमेंट की है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया की, जो कि एशियन गेम्स के लिए गवर्निंग बॉडी है। और ये इन गेम्स, ये जो गेम्स हैं ये नाइनटीन्थ एडिशन होने वाला था, तो इसके लिए अब नई डेट्स अनाउंस करेगा। आपको बता दें ये 10 से 25 सितंबर के बीच गेम्स होने वाले थे। साथ ही आपको जाना चाहिए वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 जो कि 26 जुलाई से 27 जुलाई, अ, 26 जून से 27 जुलाई के बीच होने वाले थे चेंगदू चाइना में, इनको भी अब 2023 तक जो है पोस्टपोन कर दिया गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया है इसका हेडक्वार्टर्स कुवैत सिटी कुवैत में है। Which state will provide free Wi-Fi facility for people within 50 meters of village secretariat? कौन सा राज्य ग्राम सचिवालय के 25 मीटर के दायरे में लोगों को मुफ्त वाईफाई सुविधा प्रदान करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, उत्तर प्रदेश। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो उत्तर प्रदेश जो है राज्य के जो विलेजेस हैं तो उनमें 58,000 प्लेसेस पर फ्री वाईफाई फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा। तो देखिए वो सभी लोग जो ग्राम सचिवालय यानी कि विलेज सेक्रेटरीट बिल्डिंग के 50 मीटर्स के दायरे में रहते हैं उनको फ्री वाईफाई फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी। बाकी आप जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, कैपिटल लखनऊ है और गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं और चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं। Rodrigo Chaves sworn in as president of which Central American country? Rodrigo Chaves ने किस मध्य अमेरिकी देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, कोस्टा रिका। तो देखिए ये जो रोड्रिगो है ये एक इकोनॉमिस्ट है और ये कोस्टा रिका के नई प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट किए गए हैं 2022 से 2026 के लिए। कोस्टा रिका की बात करें तो कैपिटल सैन जोस है और करेंसी है कोस्टा रिकॉन कॉलोन। तो ये देखिए ये तो है आपका नॉर्थ अमेरिका, ये है आपका, अ, साउथ अमेरिका, और ये बीच में जो आप पट्टी देख रहे हैं ना इसे बोलते हैं सेंट्रल अमेरिका। तो ये सभी कंट्री जो आप देख रहे हैं ग्वाटेमाला, निकारागुआ, ये सभी जो है सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हैं। और ये कोस्टा रिका की कैपिटल बहुत बार पूछी जाती है मैच द फॉलोइंग में या फिर और भी, एक तो कोस्टा रिका हो गया और एक पोर्टो रिको होगी। इन दोनों कंट्रीज की कैपिटल आपको पक्का याद रखनी है। Which of the following has become the fourth Indian group to acquire franchise in UAE's T20 League? निम्नलिखित में से कौन संयुक्त अरब अमीरात की टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल करने वाला चौथा भारतीय समूह बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है, अडानी ग्रुप।
तो देखिए अडानी स्पोर्ट्स लाइन जो कि अडानी ग्रुप की एक सब्सिडरी है, इसने जो ये 6 मेंबर यूएई टी ट्वेंटी लीग होने वाली है, यहाँ पर एक फ्रेंचाइज लेने के राइट्स जो है एक्वायर कर लिए हैं। तो ये फोर्थ इंडियन ग्रुप बन गया जिसके, जिसके पास अब एक फ्रेंचाइजी रहेगी यहाँ पर यूएई टी ट्वेंटी लीग में। अ, क्रिकेट होने वाला है जैसे आईपीएल इसी तरह का आईपीएल स्टाइल में। इससे पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज़, जीएमआर ग्रुप और कैप्री ग्लोबल, इन्होंने भी यहाँ पर फ्रेंचाइजी जो है अपनी ली हुई है। Which city hosted the Enterprise India National Choir Conclave 2022? किस शहर ने Enterprise India National Choir Conclave 2022 की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा कोयम्बटूर। चलिए जानते हैं। तो Union Minister for MSME Narayan Rane and Minister of State for MSME Bhanu Pratap Singh Verma, इन्होंने Enterprise India National Choir Conclave 2022 को इनॉग्रेट किया है अंडर आज़ादी का अमृत महोत्सव। और कहाँ पर किया गया? कोयम्बटूर, तमिलनाडु में। Who has been appointed as chairman of the board of directors of Indigo by Interglobe Aviation? Interglobe Aviation द्वारा इंडिगो के निदेशक मंडल अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन डी है यहाँ पर वेंकटा रमनी सुमंतरन। चलिए जानते हैं इंटरग्लोब एविएशन ने वेंकट रमनी सुमंत्रम को इंडिगो बोर्ड का चेयरमैन नियुक्त किया है और ये मेलेविती दामोदरम को सक्सीड करेंगे, दामोदरन को सक्सीड करेंगे। अच्छा, यहाँ पर आपको जानना चाहिए इंटरग्लोब एविएशन के बारे में, जो कि इंडिगो के नाम से अपना बिजनेस करता है। और इंडिगो आपको जानना चाहिए कि ये इंडियन लो कॉस्ट एयरलाइन है जिसका हेडक्वार्टर्स गुरुगांव, अ, गुरुग्राम हरियाणा में है। और ये अगर हम पैसेंजर्स की बात करें और फ्लीट साइज की बात करें तो इन दोनों ही क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो ये भारत की लार्जेस्ट एयरलाइन है। Which organization signed MOU with Ministry of Skill Development and Entrepreneurship to upskill its technical staff? किस संगठन ने तकनीकी कर्मचारियों के स्किल डेवलपमेंट के लिए कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा इसरो। तो देखिए इसरो में जो टेक्निकल स्टाफ है तो उनको कौशल प्रगा-, कौशल, अ, अ, जो है प्रोवाइड कराने के लिए, कौशल विकास के लिए, यानी कि उनको स्किल डेवलपमेंट के लिए, समझ रहे हैं आप बात, जो इसरो में जो टेक्निकल स्टाफ है उनमें स्किल डेवलपमेंट के लिए इसरो ने Ministry of Skill Development and Entrepreneurship के साथ एक एमओयू साइन किया है।
Who will head the panel set by the Supreme Court to monitor recovery from NSEL defaulters? NSEL डिफॉल्टरों से वसूली को मॉनिटर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित पैनल का नेतृत्व कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है प्रदीप नंदराजोग। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई है और इसको हेड करेंगे रिटायर्ड बॉम्बे हाई कोर्ट जज प्रदीप नंदराजोग। और ये कमेटी किस लिए बनाई है? देखिए जो भी डिफ़ॉल्टर्स हैं जिन्होंने जिन जिन्हें नेशनल स्पोर्ट एक्सचेंज लिमिटेड का जो है पैसा वापस करना है, ठीक है, और नेशनल स्पोर्ट एक्सचेंज लिमिटेड को इसके लिए डिक्री भी मिल गई है, यानी कि कोर्ट का आदेश भी मिल गया है कि जो डिफ़ॉल्टर्स हैं वो अब वो जो है पैसा लौटाएं इसका, ठीक है। तो वो रिकवरी ठीक से चल रही है या नहीं चल रही है उससे संबंधित ये हाई लेवल कमेटी बनाई गई है। और आपको जानना चाहिए जो ऑर्डर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, अब ये कमेटी बनाई गई है तो ये ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 142 में जो सुप्रीम कोर्ट को पावर दी गई है उसके तहत ये ऑर्डर दिया गया है। आर्टिकल 142 में क्या है कि सुप्रीम कोर्ट लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव दोनों तरह की अथॉरिटी के तरह कार्य करता है और जो इसका आदेश होता है वो पूरे भारत में लागू रहता है, ठीक है। और किसी भी तरह की स्क्रूटनी आप सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की नहीं कर सकते। ये अगर पैराग्राफ में इसमें ना इंसर्ट करता तब भी आपका काम इससे चल जाता, पर ये मैंने इसलिए किया है जो बच्चे हैं, जो स्टेट पीसीएस वाले भी कई एस्पिरेंट्स हैं जो देखते हैं हमारे करंट अफेयर्स या फिर एसएससी वाले भी हैं, तो आर्टिकल 142 के बारे में पूछ लेते हैं कभी-कभी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आर्टिकल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, इसको आप खुद से भी पढ़िएगा। तो छप्पन सौ करोड़ रुपए का जो है पैसा यहाँ पर एनएसईएल का जो है फंसा हुआ है, तो उसी की रिकवरी से संबंधित ये कमेटी बनाई गई है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट से संबंधित एक और खबर है, वो भी मैंने यहीं पर ही ऐड कर दी है। Guwahati high court chief justice Sudhanshu Dhulia और गुजरात हाई कोर्ट जज जमशेद बी पारदीवाला, इन दोनों ने ही सुप्रीम कोर्ट जज के रूप में जो है शपथ ली है। और इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट अपनी फुल स्ट्रेंथ यानी कि चौंतीस जजेस की स्ट्रेंथ पर पहुंच गया है, तैंतीस plus one, one chief justice of India और तैंतीस जजेस। Times Higher Education Impact Rankings 2022 topped by which institution? Times Higher Education Impact Ranking 2022 में कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी। तो देखिए टाइम्स हायर एजुकेशन जो कि द वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स को पब्लिश करता है, तो इसने अपना 2022 का इम्पैक्ट रैंकिंग इसको रिलीज़ कर दिया है। इसमें 1524 यूनिवर्सिटीज़ को जो है शामिल किया गया 110 कंट्रीज़ या फिर रीजन्स से, और यूनाइटेड नेशंस के जो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उन पर किस तरह से यूनिवर्सिटीज़ खरा उतर रही हैं उसके हिसाब से यहाँ पर रैंक दी गई है। तो आपको जानना चाहिए ऑस्ट्रेलिया की जो वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी है इस इसने टॉप पोजीशन यहाँ पर हासिल की है ओवरऑल, और सेकंड पोजीशन पर एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी यूनाइटेड स्टेट्स ये सेकंड पोजीशन पर है और कनाडा की वेस्टर्न यूनिवर्सिटी थर्ड पोजीशन पर है। बात करते हैं भारत की, तो टॉप 100 में भारत की दो यूनिवर्सिटीज़ ने जगह पाई है, जिनमें कि अमृता विश्वा विद्यापीठम इसने 41 रैंक है और लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी इसकी रैंक 74 है। अगर टॉप 300 यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो उसमें 8 यूनिवर्सिटीज़ भारत से हैं और अगर ओवरऑल बात करें जो जितने भी यूनिवर्सिटीज़ में लाई हैं उसमें 64 इंडियन यूनिवर्सिटीज़ को जगह मिली है। The impact ranking 2022 include around 64 Indian universities, making India the fourth most well represented country in the ranking. इसका मतलब क्या हुआ, जो रैंकिंग है, है ना, कोई देश होगा, मान लीजिए यूनाइटेड स्टेट से सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ ने जगह पाई है वहाँ से, ठीक है, तो इस हिसाब से भारत जो है फोर्थ पोजीशन पर है। मतलब भारत की जो जो भारत से सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ को जो है इसमें शामिल किया गया लिस्ट में, तो इस हिसाब से भारत जो है फोर्थ पोजीशन पर है। National Technology Day is celebrated on which day? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 11 मई को। महत्वपूर्ण है ये भी आपके लिए। तो देखिए हर साल हम 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाते हैं। आपको बता दें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जो रहे हमारे, तो इन्होंने 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाना डिक्लेयर किया था और सबसे पहले हमने ये 11 मई 1999 को टेक्नोलॉजी डे मनाया था। इसका थीम 2022 का रहेगा integrated approach in science and technology for sustainable future. महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। आपको जानना चाहिए क्यों मनाते हैं हम 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे, क्योंकि 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को भारत ने तीन न्यूक्लियर टेस्ट जो है कंडक्ट किए थे। इंडियन आर्मी का जो पोखरण टेस्ट रेंज है राजस्थान, यहाँ पर ऑपरेशन शक्ति इसका नाम दिया गया था। और दो दिन बाद यानी कि 13 मई को जो है दो और टेस्ट, न्यूक्लियर टेस्ट यहाँ पर किए गए थे। और 11 मई को ही जो फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट है हंसा थ्री, इसको भी टेस्ट किया गया था। और इसके अलावा 11 मई को ही त्रिशूल जो कि सरफेस टू एयर मिसाइल है, इसकी भी जो है सक्सेसफुल टेस्ट फायरिंग की गई थी। तो इसलिए हम इसलिए 11 मई जो है टेक्नोलॉजी की दृष्टि से देखें तो काफ़ी महत्वपूर्ण डे है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चन के आंसर देखेंगे। Which country is world's leading producer of palm oil? Indonesia. Which senior IFS officer has assumed charge as India's new foreign secretary? Vinay Mohan Kwatra. What is the total number of judges permitted to preside over the Supreme Court? 34. The Garo, Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Council are tribal council in which state? Meghalaya. Which Union Territories Lieutenant Governor Dr. Tamilisai Soundararajan and Chief Minister N. Rangaswamy inaugurated a mega health festival? Answer is Puducherry. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें।
Anti encroachment drive stalled in Delhi. Anti encroachment drive stalled in Delhi. तो ये हमारे पास न्यूज़ है और यहाँ पर हमारे दो शब्द हैं, एक तो है एनक्रोचमेंट, एक है स्टॉल्ड। देखिए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर ये कुछ प्रॉपर्टी है, उसको तोड़ने के लिए जो दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, साउथ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, उन्होंने बुलडोजर भेजा था। तो यहाँ पर लोगों ने जो है आगे खड़े हो गए और इसको रोक दिया कि जो है नहीं, आप हमारी जो प्रॉपर्टी है, दुकानें वगैरह हैं, घर हैं, इनको नहीं तोड़ सकते। तो उससे संबंधित ये न्यूज़ है। तो हमारा शब्द है इंक्रोचमेंट। इंक्रोचमेंट का मतलब क्या होता है, पहले तो आप समझिए। देखिए कोई सड़क है, सड़क पर आपने देखा होगा कि जो फुटपाथ बने रहते हैं, फुटपाथ पर भी कई लोग अपनी रेडी वगैरह या फिर जो ठेले वगैरह होता है या फिर अपना सामान रख के रखते हैं। दुकानें उनकी जो है सीमित हैं और आगे जो फुटपाथ है उस पर भी अपना सामान वो रख देते हैं। उससे पैदल चलने वाले लोग जो हैं उनका रास्ता बंद हो जाता है। या फिर कुछ लोग क्या करते हैं, उनकी बगल में जैसे ग्राउंड पड़ा है, है ना, वो स्कूल का ग्राउंड है, तो वहाँ पर भी थोड़ा सा जो है अपना एरिया, अपना आंगन सा बना लेते हैं। तो ये सभी चीज़ें कहलाती हैं इंक्रोचमेंट। आपने इलीगली जो आपकी चीज़ नहीं है उस पर आपने अधिकार जमाया हुआ है, उसको बोलते हैं एनक्रोचमेंट। स्टॉल्ड मतलब क्या हुआ, किसी चीज़ को रोक देना, डिले कर देना, है ना। तो देखिए एंटी एनक्रोचमेंट, एनक्रोचमेंट क्या हुआ, इलीगली आपने किसी चीज़ को हड़पा हुआ है और एंटी जब जुड़ गया यानी कि उसका विपरीत, तो एंटी एनक्रोचमेंट यानी कि एनक्रोचमेंट के खिलाफ जो ड्राइव शुरू की गई थी यहाँ पर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन द्वारा दिल्ली में, उसको स्टॉल कर दिया गया, यानी कि लोगों द्वारा उसको रोक दिया गया। अच्छा, एनक्रोचमेंट आप इस तरह से भी देख सकते हैं, the act of gradually taking away someone's else right और taking control of someone's time work. ठीक है, किसी के राइट यदि आपने ले लिया है ना, मेरा अधिकार है कि मैं ये कर सकता हूँ और मेरे अधिकार को किसी और ने छीन लिया, तो उसको भी आप एनक्रोचमेंट कह सकते हैं कि मेरे राइट्स का एनक्रोचमेंट किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं encroachment occurs when a property owner trespass. Trespass मतलब होता है किसी की प्रॉपर्टी में घुसना बिना इजाजत। Trespasses onto their neighbor's property by building or extending structure beyond their property line. बाकी यहाँ देख सकते हैं स्टॉल के बारे में, if you stall an event you delay it or prevent it from making progress. यदि आप किसी इवेंट को स्टॉल करते हैं, इसका मतलब आप उसे होने में या तो डिले करवा दे रहे हैं या फिर उसे होने ही नहीं दे रहे हैं। जैसे commandos stalled the enemy attack by destroying three bridges. तो कमांडोज ने क्या किया, जो एनिमी का अटैक था उसको स्टॉल कर दिया, उसको रोक दिया। कैसे? तीन ब्रिजेस को डिस्ट्रॉय करके। तो इस तरह से आप देख सकते हैं।
आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। PM Mitra scheme is related to which ministry? Full form जरूर बताइएगा इसकी। Which Indian state has reported cases of tomato fever? The Hollongi Greenfield Airport is coming up in which state? India and which country signed an MOU for establishing a green hydrogen task force? और फिफ्थ है आपके लिए, the MBBS degree from which neighboring country is invalid in India according to a notification issued by the National Medical Commission in April. तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फैमिली फ्रेंड्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.